नमस्ते आप सभी को, आपका स्वागत है मेरे चैनल Durga Tarot में और मैं हूं आपकी टैरो रीडर वैशाली शर्मा। और अब हम देखते हैं कि जो pisces हैं, मीन राशि वाले हैं, उनके लिए क्या संदेश है इस जुलाई माह के लिए। तो देखिए, इस जुलाई माह के लिए सबसे पहले pisces वाले आप देखिए कंसीव कर पाएंगे, मतलब आपको कोई प्रेगनेंसी न्यूज़ मिलने वाली है डेफिनेटली, है ना। और इसके साथ साथ आप देखेंगे कि ये जो प्रेगनेंसी है ये आपके अंदर बहुत ज़्यादा ही एक जो सॉफ्टनेस लेके आएगी, आपके अंदर एक जो शायद आपने पहले कभी फील नहीं नहीं किया होगा, वो फीलिंग आपको इस प्रेगनेंसी में मिलेगी। अ, ये अब कुछ लोगों के लिए प्रेगनेंसी हो सकती है, बाकी कुछ लोगों के लिए है कि आप कुछ क्रिएटिव काम कर रहे हैं, कोई अपना काम कर रहे हैं आप, या फिर आप घर में कुछ अपने काम की तैयारी कर रहे हैं, या कुछ तो एक ऐसा है अलग हटके जो आपसे आपका एक जो सॉफ्ट साइड है ना, जो एक, एक स्त्री का साइड होता है, एक स्त्री तत्व होता है ममत्व वाला, वो चीज़ आप अपने अंदर देख पाएंगे कि किस तरह से वो अंदर आपके और ज़्यादा नेचुरली, बिल्कुल ऐसा नहीं कि किसी के कहने से या किसी दबाव में आने से या फिर ऐसे कि, कि कोई इंटेंशन सेट करके कि हाँ मेरे को बहुत ज़्यादा कंपैशनेट बिहेव करना है या बहुत अच्छा अच्छा बिहेव करना है, बहुत समझदार बिहेव करना है, माँ की तरह बिहेव करना है, ऐसा नहीं। आप देखेंगे कि आपके अंदर नेचुरली जाने कहाँ से एक ऐसी फीलिंग्स आएंगी कि आपके जो और पास की चीज़ें हैं ना, आप उनकी केयर कर रहे हैं और बहुत खुश हैं और आप हर चीज़ को अच्छा बनाना चाहते हैं, हर चीज़ को ग्रो करना चाहते हैं। जैसे कि एक, एक पॉजिटिव, बहुत ही अंदर से पॉजिटिव इंटेंशन और रिलैक्स्ड इंटेंशन रहेंगे। और आपका जो आपका एक कनेक्शन है ना आपकी इनर मदर से, आपकी माँ से, जो अंदर का ममत्व है उससे आप और ज़्यादा गहराई से डील कर पाएंगे। और अगर आपकी कोई मदर है, माँ है, तो उनसे भी आप देखेंगे उनके अंदर चेंजेस, अगर आपकी कोई मदर इन लॉ हैं, अगर आपकी सासू माँ हैं, तो उनके अंदर भी आप चेंजेस देख पाएंगे। और ये सब चीज़ें क्या है, देखो अभी जो जुलाई मंथ है इसमें आपको ये भी देखना है कि आपके काफ़ी मूड स्विंग्स भी रहने वाले थे, रहने वाले होंगे। मतलब जैसे अगर आप पास्ट में बहुत ज़्यादा आपके मूड स्विंग्स रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है पहले आप बहुत ज़्यादा कभी कुछ फील करते थे, कभी कुछ फील करते थे, कभी कुछ फील करते थे, तो ये सब जो मूड स्विंग्स थे अब आप देखेंगे कि ये अब एक तरीके से स्थिर हो चुके हैं, है ना।
अब ये जो बातें हैं, जो परेशानी आपको परेशान करते थे, जो हार्मोनल इम्बैलेंस होता था या फ्रस्ट्रेशन होता था, वो आपके अंदर से एकदम से गायब हो चुका है और आप बहुत ज़्यादा ही एकदम मोटिवेटेड रहते हैं, खुश रहते हैं और एक आपके काम करने में एक स्लोनेस आ गई है, है ना। आप धीरे धीरे चीज़ों को अब आप ग्रो करने दे रहे हैं, वो आपके अंदर एक तरीके से जल्दबाजी नहीं है, है ना। और बाकी आपको यही ध्यान रखना है कि आप अपनी थोड़ी सी हेल्थ का भी ध्यान रखें, है ना, क्योंकि अगर अगर प्रेगनेंसी न्यूज़ है तो आपको डेफिनेटली हेल्थ का ध्यान रखना है। बाकी आप लोग ये कोशिश करिए कि जो जुलाई मंथ है इसमें जो भी अगर पूरनमासी पड़ती है तो कोशिश करें कि उसमें आप आ, कुछ दान कर दें, या फिर कोई अगर स्पेशल आप पूजा कर सकते हैं, व्रत रख सकते हैं तो आप वो ज़रूर रखिए, क्योंकि वो आपको फ़ायदेमंद रहेगा। बाकी इसके साथ साथ ये है कि अगर आप हमारे चैनल से पर्सनल टैरो रीडिंग या हवन सर्विसेज लेना चाहते हैं, जो कि शायद आपको इसमें ज़रूरत रहे जुलाई मंथ में, तो आप संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि जो सावन मंथ है वो भी हमारा ट्वेंटी सेकेंड जुलाई से नाइनटीन अगस्त तक है, तो उसमें भी हमारे हवन सर्विसेज चल रहे हैं, तो आप चाहें वो भी ले सकते हैं। बाकी आपके लिए कोई ख़ास ऐसा संदेश नहीं है कि आपको चिंता करने की ज़रूरत है या कोई बहुत बड़ा मैसेज हो, नहीं, मैसेज नहीं है। आपका जो जुलाई मंथ है वो पूरा आपकी फीलिंग्स से रिलेटेड रहेगा। आप खुद ही देख पाएंगे कि आप चीज़ों से कितना ज़्यादा डिटैच्ड हैं और खुश हैं। तो यही आपके लिए संदेश है। बाकी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।